YouTube पर एक वीडियो लाइक करना महिला को महंगा पड़ा है। एक वीडियो के चक्कर में महिला 10 लाख रुपए गंवा चुकी है। ऑनलाइन अपराध के मामले दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, ठग तरीके भी बदल रहे हैं ठगी के, और लोग इनकी चंगुल में भी फंसते जा रहे हैं। इस बार मामला अलग है, जहां YouTube पर वीडियो लाइक करना महिला को महंगा पड़ा है। जिंदगी की सबसे बड़ी सीख उसको ये वीडियो लाइक करना दे गया है। किसी भी अनजान नंबर और स्कीम के चक्कर में पड़कर देखिए लोगों के साथ क्या हो रहा है। बताते हैं पूरी खबर क्या है, जहां एक महिला व्हाट्सएप से टेलीग्राम पर शिफ्ट होती है और उसके बाद YouTube पर शिफ्ट होते देर नहीं लगी कि वो कंगाल हो गई। कैसे हुआ ये सब कुछ समझाएंगे आगे खबर में, ताकि आप सतर्कता बरत सके। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। हाथ में फोन हो तो Facebook से Instagram और Instagram से टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर जाते देर नहीं लगती, लेकिन अब आप देर भी लगाएंगे और सोच समझकर सोशल मीडिया ऐप भी चलाएंगे। आज तक आपने बस किसी लिंक और ओटीपी के जरिए धोखाधड़ी का मामला देखा होगा, लेकिन आज YouTube पर वीडियो लाइक करना महिला को महंगा पड़ा है। 10 लाख रुपए लूट लिए गए हैं और सिर्फ और सिर्फ महिला ने YouTube पर एक वीडियो देखा था और उसे लाइक किया था। महिला गुरुग्राम की बताई जा रही है, जो कि मैसेजिंग ऐप टेलीग्राम के जरिए 10 लाख से ज्यादा की ठगी की शिकार हुई है। पहले महिला को टेलीग्राम ग्रुप में ऐड किया जाता है और फिर YouTube पर वीडियो देखने और लाइक करने के लिए कहा जाता है। जैसे ही महिला ने वीडियो लाइक किया, अकाउंट से 10 लाख रुपए गायब हो गए। शानुप्रिया नामक टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर वहां भेजे गए YouTube पर कुछ वीडियो को लाइक करती हैं। इतना ही नहीं बल्कि उसे वहां पर इन्वेस्ट करने के लिए भी कहा जाता है, जिससे उसे अच्छा खासा मुनाफा हो रहा था। कम पैसे लगाकर शानदार रिटर्न पाने के चक्कर में महिला ठगी की शिकार हो चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक महिला का कहना है कि 1 फरवरी को व्हाट्सएप पर एक मैसेज आता है। डिजिटल मार्केटिंग में इन्वेस्टमेंट करने के लिए उसे कहा जाता है, जहां अच्छा खासा रिटर्न देने की बात भी कही गई और फिर उसे टेलीग्राम ग्रुप में ऐड किया जाता है, जहां उसे YouTube पर कुछ लिंक्स उसके दिए गए और कहा गया कि YouTube देखकर उसे वीडियोस को लाइक करना है, मतलब कि पसंद करना है। और जब वो ऐसा करती है तो उसके अकाउंट में पैसे आने लग जाते हैं। शुरुआत तो अच्छी रही, लेकिन धीरे-धीरे उसे वीआईपी मेंबरशिप लेने को कहा गया और जैसे ही उसने वीआईपी मेंबरशिप लिया, उससे 8,000 रुपए मांगे गए। उसके बाद भी वो इन्वेस्ट करते रही क्योंकि उसके अकाउंट में पैसे आ रहे थे और सभी वीडियो को लाइक भी करते गए, जिससे कि उसके अकाउंट में पैसे आते गए। लेकिन जब पोर्टल पर 10,75,000 के करीब पैसे जमा हो गए, जब महिला ने उन पैसों को विड्रॉ करना चाहा तो उससे उसके बदले में 4 लाख रुपए मांगे जाते हैं। अगर पैसे वो नहीं देती है 4 लाख रुपए, तो फिर वो पोर्टल पर जमा हुआ पैसा उसे नहीं मिल पाएगा।
ऐसी धमकी मिलती है और महिला समझ जाती है कि वो ठगी की शिकार हो चुकी है और फिर वो पहुंचती है थाने, जहां आईपीसी की धारा 419 और 420 के तहत मामला दर्ज तो कर लिया गया है, लेकिन अभी तक महिला को उसके पूरे पैसे वापस नहीं मिले हैं। ऐसे में महिला को कब न्याय मिलता है ये तो देखने वाली बात होगी। हालांकि इस मामले में कोई अपडेट आती है तो हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन आपको अब समझदारी से काम लेने की जरूरत है। अगर आप सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहते हैं तो आपको सावधान रहना है। कोई भी लिंक, कोई भी फोन कॉल को बिना जाने पहचाने आपको रिस्पॉन्स नहीं देना है, वरना क्या पता अगला निशाना साइबर अपराधियों के आप ही हो। इसलिए सावधान रहें और सिर्फ सोशल मीडिया अकाउंट्स और ऐप पर और लिंक से ही नहीं बचना है, बल्कि कई ऐसे भी सोशल मीडिया साइट्स हैं जहां पर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं और ऑनलाइन शॉपिंग के चक्कर में भी जो ठग बैठे हैं सोशल मीडिया पर वो आपको ठगी के शिकार बना लेते हैं। तो ऐसे लोगों से सावधान रहें और बाकी इस मामले में भी कोई नई जानकारी आती है तो आप तक हम ज़रूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय इस पूरे मामले को लेकर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहे Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना।